नमस्ते जैसिरी रादे कृष्णा आप सभी का मेरे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है आज में आपके साब लिट्टी चोखा की रेस्पी से एर करूंगी लिट्टी बनाने के लिए पहले लिट्टी में बनने के लिए मसाला तैयार करेंगे वह सबसे पहले हम मसालों को र पितकने लगा है आप गैस का फिलेम बंद करेंगे और मसाले को पीसेंगे हमारा मसाला पिस्टे आ है साला इस तरह का होना चाहिए ज्यादा मोटा भी नहीं ज्यादा बरीक भी नहीं तो मसाला हम बॉल में डालते हैं एक कटोरी बुने हुए चने का अटा लिया है चार पा आज छोटा छोटा कटा हुआ आदा चम्मस से थोड़ा कम काला नमक नमक आप अपने स्वास्तियम सा डाल सकते हैं दो तीन कटी हुई हरी मेर्च दो चम्मस सर्सों का तेल आदा नीबू है इसका रस डालेंगे अब सब को निक्स करेंगे अब लेट्टी का मसाला तैयार हो लाटा नमक डाले को साइट रखते हैं दो कप मैंने आटा लिया है जो 200 gram है आदा चम्मस नमक डालेंगे दो चम्मस तेल डालेंगे मोमन के लिए इसको मिक्स करेंगे और देखेंगे कि हमारा मॉमन ठीक पड़ा है या कम है अभी इसमें और थोड़ा तेल डालना पड़ेगा एक चम्मच तेल और डालेंगे क्योंकि मॉमन डालने के बाद इसका लट्डू जैसा बनना चाहिए तो अभी मॉमन कम ही है एक चम्मच और डालेंगे सब को मिक्स करेंगे अब यह मिक्स हो गया अब इसको पानी से गूनेंगे पानी थोड़ा-थोड़ा ही डालेंगे और इसका सॉप्ट डो लगाएंगे अब हमने आटा गून दिया है अब इस आटे को 20 मिनट के लिए ड़क करके रखेंगे चोखा बनाने के लिए हम गैस पर बैंगन को गूनेंगे बैंगन को इदर उदर गुमाते रहेंगे अगर एक सैट से रखेंगे तो बैंगन जल जाएगा अब हमारा बैंगन गून गू Rs.10 मिनट लग दे थे आप आलू को भूनने मet 15 मिनेट लग जाएंगे तो हम अलू को ढख देते हैं और बहुन चुकए हैं हैं अब इनको मैस करेंगे अब ये तीनों चीज हमने मैस कर दी हैं एक चमच डालेंगे इसमें सरसों का तेल चार पांच हरी मेंच कटी हुए एक प्याज कटा हुआ दरग छोटा-छोटा कटा हुआ यह सुनकी कलियां परिक कटी हुए कटा हुआ हरा धनिया आदा चम्माच, नमक, नमक आप अपने स्वाद के अमसार डाल सकते हैं, आदा नीबू का रस डालेंगे, आप चाहें तो आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, चिल्ली फ्लेक्स डालेंगे, सबको मिक्स करेंगे, अब हमारा चोखा तयार हो गया है, और लिट्टी बनाते है अब इसकी छोटी छोटी लोई तोड़ेंगे, लोई आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी बना सकते हैं, ये मैंने नीबू के बराबर की लोई तोड़ी हैं, इसको इस तरह से हाथ पर हखेंगे, और उंगली और अमूठे से इसको बढ़ा करेंगे, इस तरह से गुमाते रहेंगे हैं जो मसाला तैयार करें रख़ा था रहेंगे इसको екहते हैंडये करेंगए इसको बंद करेंगे vraag तरह से हम सारी लेक्टी और को सब्सक्राइब तैयार है दोण में एक-एक करके हम छोड़ेंगे टेल में ये पूरी डूप जानी चाहिए और इनको दीमी गैस पर ही सेकेंगे नहीं तो कच्छी रह जाएंगे थोड़ा हिलाएंगे एक साइड से ये सिख चुकी है इसको पंटेंगे ब्राउन होने तक इनको छेकेंगे एक वार के बैच को 10-12 मिनेट लग जाते हैं ये लिट्टी को हम अलट पलट करके चारो तरफ से शेक लेंगे अब हमारी लिट्टी सिख चुकी है इनको हम तेल में से बाहर निकालेंगे और इनको हम किसू पेपर पर रखेंगे इस तरह से हम सारी लिट्टी को शेक लेंगे अब हमारी लिट् का तरीका अच्छा लगा हो तो आप एक बाद जरूर ट्राई करें धन्यवाद रादे रादे